अच्छी लगी मूवी, मतलब आभी जितनी मूवी जाई है, ये ये यर की जितनी मूवी जाई है बोल सकते हैं थोड़ा सा अला कॉंसेप्ट है इसका जो तो बाद किस्तोई रास काम के जला रोले का, पर फिर तो स्टोरी की सी हुआ है देखो साल 2023 में डिसेंबर में आई थे फिल्म इनकी सालार जिसमें ये काफी डिफरेंट रोल में थे, काफी डिफरेंट इनकी आक्टिंग थी और आफ्टर देट जब हम ये मूवी देखते हैं The Good Life इसमें टोटली डिफरेंट प्रिथुयार नजरा रहे हैं और उनकी आक्ट आपको इस फिल्म में नहीं देखने को मिलने वाला है लेकिन ये रियल बेस टोड़ी है आप इसके लिए ज़रूर देखे क्योंकि आप एक फ्रॉड से और एक स्काम से बच सकते हैं ऐसी मूवी देखने के बाद अगर डिरेक्टर के बात करें तो इस मूवी का डिरेक्टर स्टार टो इंड मूवी की बात करें तो काफी अच्छा रहा है लेकिन सेकेंड हाफ में अगर थोड़ा सा यूनो की सीन कट किये गए होते जो रेगिस्तान वाले सीन जो अपने घर को फाइंड आउट कर रहे थे वह सीन थोड़ा कम होता तो सा शॉर्डन स्वीर दिख सकते कि मूवी कोशिश नहीं है चोड़ी हिम्मत भी नहीं आरी कोशिश भी नहीं चोड़ी तब घर जाना था बहले मर जाते चलता लेकिन घर जाना था है हीरो का काम अच्छा लगा थोड़ा हट के था अलग था इसा बढ़िया था जैसे शुषवेशन आते गया उससे सबसे म्यूजिक आते गया था इमोशनल वाला भी म्यूजिक अच्छा था पुर जब उसको रोड मिल जाता है वो अच्छा लगा बहुत अलग, बिल्कुल डिफरेंट, बहुत अच्छी कहानी, सारा कुछ बहुत अच्छा था, बस वो जो रेत में जो उनके भागने वाले सीन है, वो थोड़ा सा मुझे कहीं लग रहा था, कि उसको थोड़ा शॉट किया जा सकता था, फिल्म को वही वही सीन, वही वही थी, थोड़ा रिपीटिट लगा, बट कहानी बहुत अच्छी है, एक जो डगी अभी फिल्म आई थी, जिसमें दिखाया गया था कि अपना ही देश अच्छा है, बाहर जाने वालों की क्या हालत होती है, बहुत अच्छे से दिखाया, इस इन इंटरनाशनल फिल्म और सारे नाशनल अवार्ड विनर्स तीम है, बहुत बहुत ज्यादा अच्छा, उन्होंने बहुत अच्छा है क्या सारे लोगों ने जितने भी दूसरे कलाकार हैं, सबने अपने हिस्ते का रोल बहुत अच्छे तेया थाक्शा है और एक खास वर कि कि बीच में कहीं को बहुत अच्छी स्टोरी बनाया है मूवी बहुत दिल को तच करने वाला मूवी है यह अपना अपना गुल्फ कंट्री में जाना बोले तो बहुत रिक्स के बात है कोई एजेंट के तुरू जाना बोले तो वो भी और रिक्स है क्यूंकि दो रोटी कम खाना पर अपने इंडिया में रहना गुल्फ कंट्री जाना तो बहुत ट्रस्ट करके जाना बहुत एक्सिलेंट सबसे बेटर हीरो जो रियल लाइफ का यह दिखाया है वो हर इंडियन पॉब्लिक को सब देखना चाहिए यह मूवी बहुत मस्त लगा मुझे जाना मैं फाइवे से फॉर प्लस हाफ साड़े चार स्टार दोगा गोट लाइफ प्लस है तो यह मूवी देखके आप दो एमौसनल हो जाओगे हम भी मूसनल हो गए है बहुत अच्छी है बैसी सार इस मूवी का डिरेक्टर है डेविक किया उन्होंने डेरेक्शन लग नहीं रहा कि उनका डेरेक्शन डेविक है बहुत अच्छे तरीकी से उनको बुलाए जाता है कुछ काम के लिए और कुछ काम और दिया जाता है उनको पासपर्ट चिन लिया जाता है बीजा रख लिया जाता है तो उसी को लेकर कहानी है एक फैमिली बोलते ना वो फैमिली मेन की कहानी है पिर्थुराज सुम्प कुमारन की बात करें तो उनका परफॉर्म देखके ऐसा लाग रहा कि उनको ओसकर आवर्ड मिलनी चाहिए जिस तरीकी से उनको नहोंने काम किया उस करेक्टर को जिया स्क्रीन पर ऐसा लाग रहा था कि रियलेट तो मुवी ओपर ओल में को काफी अच्छी लगी है मुवी में एक्सन नहीं है रोमांस नहीं है आइटम सॉंग नहीं है अब सिंपल सी मुवी है एक हैमिली मैन की कहानी बतानी की गोसिस किया मुवी में तो ओडियंस को मैं बोलूँगा कि आप देखो ये मुवी को और समझ नल चालू करके छोड़ देते हैं बहने दो तो ये सब ध्यान दो आप पानी बरबाद मत करो कि यार पानी को वेश्ट करोगे आने वाले वक्त में आपको पानी तडपाएगी मुवी के अंदर वही पानी का महत्तो है क्या पानी का एक बूल के लिए जिस तरीकी से आया तो ये मुवी को मिस नहीं करनी चाहिए सारी ओडियन्स को मैं ये बोलना करें इस मुवी को मैं साड़े चार इस्टार को